प्रकृति ने विविधता नाम का एक उपहार मानव जाति को दिया है, या फिर ये कहिए कि प्रकृति ने डाइवर्सिटी को एक नियम के रूप में इस संसार में उतारा है। विविधता प्रकृति के द्वारा हम सभी को दिया गया एक उपहार है। विविधता की वजह से हमारा संसार में रहना संभव हो पाया है। विविधता यानी कि डाइवर्सिटी हमें अडेप्टेशन की जो एक कैपेबिलिटी है उसको विकसित करती है और साथ ही जो इवोल्यूशन की एक प्रोसेस है उसके हमें काबिल बनाती है। इस मुश्किल से लगने वाली भाषा को मैं आसान उदाहरण के रूप में आपको समझाती हूँ। मान लीजिए पूरे संसार में एक ही तरह के फूलों की प्रजाति है, एक ही रंग है, एक ही खुशबू है, एक ही उनके जेनेटिक्स है। उन फूलों में मान लीजिए एक बार कोई बीमारी लग जाती है, उस बीमारी के कारण पूरी ही दुनिया के फूलों की प्रजाति का सर्वनाश हो जाएगा, क्योंकि उनमें डाइवर्सिटी नहीं थी, वो सब एक जैसे थे। जब भी उनको किसी बीमारी ने जकड़ा तो वो उसको सर्वाइव नहीं कर पाए। इसी तरीके से हम मनुष्य भी अलग-अलग डाइवर्सिटी के साथ जन्म लेते हैं। हमारा दिमाग जो कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस से बना हुआ है और जो बहुत ही जटिल आप कह सकते हैं मनुष्य का ऑर्गन है, वो भी अलग-अलग तरीके से कार्य करता है। हम में से बहुत लोगों की सोचने समझने की क्षमता अलग होती है, हम में से हर किसी के टैलेंट्स भी अलग होते हैं, लेकिन एक समाज के रूप में हमने कुछ टिपिकल सिनेरियोज बना लिए हैं जहां पर दूसरे लोगों के जैसे सामान्य व्यवहार करना नॉर्मल माना जाता है और यदि आप भीड़ से थोड़ा सा अलग व्यवहार करते हैं तो आपको एबनॉर्मल होने का करार दे दिया जाता है। लेकिन क्या ये सही है? यदि नीले रंग के फूल सुंदर हैं तो लाल रंग के फूल भी तो सुंदर हैं, यदि खरगोश प्यारा है तो शेर भी तो अच्छा है। यानी कि डाइवर्सिटी हर तरीके से चेरिश करने के, सेलिब्रेट करने के योग्य है। आज के वीडियो में हम इसी कॉन्सेप्ट को न्यूरो डाइवर्सिटी इसके माध्यम से समझेंगे। मनुष्यों में न्यूरो डाइवर्सिटी पाई जाती है और मानव प्रजाति के रूप में हमें किस तरह इस डाइवर्सिटी का ना सिर्फ सम्मान करना चाहिए बल्कि इसको सेलिब्रेट करना चाहिए और क्यों ये हमारे लिए वास्तव में महत्वपूर्ण है, इन सारे पॉइंट्स पर चर्चा करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। वो लोग जो खास है, बस आपसे अलग है, आइए उनके बारे में जानते हैं। सबसे पहले तो देखिए कि द हिंदू में एक आर्टिकल आया था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ सितंबर को, जिसमें कहा गया था कि भारत में, खासकर जो भारत में कॉरपोरेशंस हैं, उनको न्यूरो डाइवर्सिटी को एक्चुअली वर्क प्लेस पर अपनाने की ज़रूरत है। यानी कि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं, जो हमारे वर्क प्लेसेस हैं, जो ऑफिस है, जैसे मैं भी जहाँ काम करती हूँ, हम सबको न्यूरो डाइवर्सिटी को अपनाने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए neurodiversity, how to unleash the power of कॉग्निटिवली डाइवर्स वर्कफोर्स, ये एक लाइन बहुत महत्वपूर्ण है, यानी कि हमसे बस कॉग्निटिवली अलग तरीके से सोचने समझने वाले लोगों की जो एक वर्कफोर्स है उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, ना सिर्फ अर्थव्यवस्था के पॉइंट ऑफ व्यू से बल्कि एक वर्ड inclusion जो कि आजकल बहुत फेमस हो गया है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी। हम लोग ये बहुत बार बात करते हैं कि inclusion होना चाहिए सोसाइटी में, अलग-अलग लोगों को समावेशित करना चाहिए। हम फाइनेंशियल inclusion की बात करते हैं, हम सोशल inclusion की बात करते हैं, हम इकोनॉमिकली inclusion की बात करते हैं, लेकिन वर्क प्लेस में भी अब हमें कास्ट, जेंडर और रिलीजन इससे ऊपर उठकर भी inclusion के बारे में सोचना होगा। L G B T Q plus community को लेकर तो फिर भी थोड़ी अवेयरनेस देखने को मिली है और हमने उन लोगों को अपने जैसा मानना स्टार्ट किया है, लेकिन अभी भी कुछ खास लोग जो कि हमसे थोड़े से डिफरेंट है उनको inclusion करने की ज़रूरत बाकी है। यानी कि यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट तो ये उठता है कि मैम ये neurodiversity होती क्या है, ये समझ में आए तो हम inclusion की बात करें। तो सबसे पहले आइए यही देखते हैं। neurodiversity की अगर बात करें तो देखिए neurodiversity को बहुत आसान भाषा में आपको समझाती हूँ। हमारे आसपास का जो भी वातावरण है इससे हम इंफॉर्मेशन कैसे लेते हैं, उस इंफॉर्मेशन को हम अपने ब्रेन में कैसे संसाधित करते हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं, किस तरह निर्णय लेते हैं, किस तरह काम करते हैं, किस तरह सोचते हैं, ये हम सब लोगों में अलग-अलग होता है। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग कहीं ना कहीं एक सेम पैटर्न पर काम करने के आदी हो जाते हैं, क्योंकि हम एक सोसाइटी में पले बड़े होते हैं तो हमारा जो दिमाग है वो न्यूरोटिपिकल की तरह काम करता है। न्यूरोटिपिकल का क्या मतलब हुआ कि हम सब लोग कहीं ना कहीं एक तरीके से चीज़ों को देख के रिएक्ट करते हैं और एक तरीके से हम इंफॉर्मेशन को संसाधित करते हैं। लेकिन हम में से कुछ लोगों का दिमाग भगवान ने अलग तरीके से बनाया है, वो लोग इंफॉर्मेशन को संसाधित भी अलग तरीके से करते हैं, वो रिएक्ट भी अलग करते हैं। क्योंकि ये सब न्यूरॉन के बेसिस पर यानी कि दिमाग के स्तर पर हो रहा है, इसी को हम neurodiversity कह देते हैं। एक बहुत अच्छी सी पिक्चर के माध्यम से मैं अपना समझाना चाहूंगी। यहाँ पर देखिए ये एक क्या है, कुछ चाइल्ड्स का ग्रुप है, इसमें एलेक्स है, ड्रू है, पैट, ली, जेस एंड सॉल है। आप देखेंगे इनके माइंड के जो कलर्स है वो इस बात को रिप्रेजेंट करते हैं कि हर किसी का दिमाग क्या है, डिफरेंट है, अलग है। यहाँ पर क्या हो जाता है कि कुछ जो Alex, Drew, Pat, Lee, Jess, Saul है, इनके बीच क्या है, इनके अंदर neurodiversity है। मतलब न्यूरो मतलब नर्वस सिस्टम से रिलेटेड कुछ चीज हो गया, डाइवर्सिटी मतलब एक अलग होने की स्टेज हो गई, और डाइवर्स मतलब जब हम दूसरों से कुछ अलग जो है तरह की कैरेक्टरिस्टिक्स को दिखाते हैं। तो neurodiversity मतलब न्यूरॉन के सिस्टम पर हम लोग क्या है, अलग है। अब ये जो फ्रेंड्स हैं इनके क्योंकि माइंड देखिए अलग अलग कलर्स के हैं, तो इसमें से हो सकता है कि कुछ लोगों को हम कह दें कि वो क्या है, सिंजोफ्रेनिक है, कुछ लोगों को हम कह दें कि वो क्या है, बाइपोलर है, कुछ लोगों को हम कह दें कि वो जो ऑस्ट्रिज्म होता है उसकी स्टेज पर है। लेकिन इसमें से कुछ लोग इस काबिल होते हैं कि वो क्रिएटिविटी के स्तर पर, फोकस के स्तर पर जो न्यूरोटिपिकल लोग हैं, जो मुझे जैसे सामान्य लोग हैं, उनसे बेहतर होते हैं। इसीलिए कहा जाता है मैं शायद सामान्य हूँ, लेकिन एक न्यूरोडाइवर्स जो पर्सन होगा वो शायद मुझसे ज़्यादा खास होगा। तो न्यूरोडाइवर्सिटी को जो है बहुत आसान तरीके से आप समझ गए इस पिक्चर के माध्यम से। अब देखिए ये चर्चा में क्यों है, ये एक मेडिकल का मामला होना चाहिए, जनरली हम ऐसा सोचते हैं, लेकिन नहीं, ये एक सोशल मुद्दा है, ये एक सामाजिक मामला है, क्योंकि हमारे विश्व में और हमारे देश में एक बहुत बड़ी जनसंख्या ऐसी है जो न्यूरोडाइवर्सिटी से प्रभावित है। यदि हम उस जनसंख्या को एक्सक्लूड कर देंगे तो ना सिर्फ वो एक अच्छा जीवन जीने से वंचित रह जाएंगे, बल्कि उन लोगों के पास जो अलग विलक्षण प्रतिभाएं हैं उनका फायदा हमें मिलने से रह जाएगा। तो एक विन विन सिचुएशन होनी चाहिए, हम लोगों को जो है उन लोगों का साथ मिले और उन लोगों की जो विशेषताएं हैं उनका जो है हमें फायदा मिले। तो इसी सब में देखिए, इसी संदर्भ में जो विशेषज्ञ हैं वो एक्चुअली कार्य स्थल में न्यूरोडाइवर्सिटी के लाभ के बारे में बात कर रहे हैं। न्यूरोडाइवर्सिटी जो कि एक ऐसा कौशल है जो सोचने के तरीके, समस्या समाधान के दृष्टिकोण में क्या है, विविधता है। और इस बढ़ती हुई विविधता से देखिए आपका कंपटीशन भी तो बेहतर होगा। एक वर्क प्लेस पे दस लोग काम कर रहे थे और वो किसी प्रॉब्लम को मान लीजिए सॉल्यूशन दे रहे थे, क्योंकि दस के दस न्यूरोटिपिकल लोग हैं तो उनका सोचने का तरीका भी क्या है, टिपिकल है, वो दस के दस एक तरीके से काम कर रहे हैं। लेकिन मान लीजिए मैं वहाँ पर एक ग्यारहवां बंदा, एक न्यूरोडाइवर्स बंदा जो है वहाँ पे जो है ले आऊँ, क्योंकि उसका सोचने का तरीका ही अलग है, क्योंकि उसका माइंड अलग तरीके से काम करता है, तो हो सकता है अब समस्या का समाधान क्विकली मिल जाए, मोर बेटर मिल जाए। तो इसीलिए वर्क प्लेस पर न्यूरो डाइवर्सिटी वाले लोगों के inclusion को लेकर जो है विशेषज्ञ बात कर रहे हैं। इतनी सी ये बात है। यहाँ पर देखिए जो हार्वर्ड हेल्थ है उन्होंने बेसिकली ये बताया था कि हर पर्सन जो है इंटरेक्ट करता है, जो उसके सराउंडिंग के एक्सपीरियंस होते हैं वो सब डिफरेंट होते हैं। कोई भी एक सही तरीका नहीं हो सकता सोचने का, सीखने का, बात करने का। क्या कोई एक तरीका ऐसा है कि इस तरीके से सीखेंगे तो ठीक है, लेकिन दूसरे तरीके से सीखेंगे तो गलत है? ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो कोई भी तरीका सही नहीं माना सक, माना जा सकता एक तरह का बिहेव करने का, क्योंकि देखिए जो डिफरेंस है वो बेसिकली एक डिफरेंस की तरह ही ट्रीट किए जाने चाहिए, उनको एक डिफेक्ट या डिसऑर्डर के रूप में ट्रीट नहीं करना चाहिए। तो न्यूरोडाइवर्सिटी यानी कि हमसे अलग तरीके से सोचने समझने वाले लोग। अब देखिए उसमें क्या क्या आ सकता है। जो ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर वाले लोग होते हैं, अटेंशन डेफिसिट या फिर हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर वाले होते हैं, डेवलपमेंट लैंग्वेज डिसऑर्डर होता है, टिक डिसऑर्डर्स होते हैं, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज होती हैं, फिर डायस्लेक्सिया होता है, इस तरह की जो है कुछ चीज़ें होती हैं और ये सारी चीज़ें जो है न्यूरोडाइवर्सिटी के तहत आती हैं।
इसको हम देख चुके हैं। अब देखिए, कार्यस्थल में जो अटेंशन डेफिसिट या फिर हाइपर अटेंशन मतलब हाइपर एक्टिविटी, अति सक्रियता, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार, डिसलेक्सिया, डिस्प्रेक्सिया, डिस्केक्लोजा, एस्पर्जर सिंड्रोम जैसे जो न्यूरोडाइवर्जेंट स्थितियों में काम करने वाले लोगों को बेसिकली संदर्भित करती है। यानी कि न्यूरोडाइवर्सिटी क्या है, इन सारी जो है विशेषताओं से जो है आप कहते हैं, इन सारी विशेषताओं वाले लोग जो है आपके वर्क प्लेस में आए और न्यूरोटिपिकल लोगों के साथ मिलकर काम करें, यही न्यूरोडाइवर्सिटी है। यहाँ पर देखिए न्यूरोटिपिकल और न्यूरोडाइवर्जेंट का एक अंतर दिखाया गया है, जिनका ब्रेन प्रोसेस और जो फंक्शनिंग है वो एक स्टैंडर्ड है, ठीक है। यहाँ पे जो ब्रेन फंक्शनिंग और प्रोसेसिंग है वो डेविएट करता है, जिसको हम कंसीडर करते हैं टिपिकल से, यानी कि जो हम टिपिकल मानते हैं उससे अलग है, हटके है। फिर जो न्यूरोटिपिकल लोग होते हैं वो जनरली जानते ही नहीं कि हम न्यूरोटिपिकल हैं। जैसे मुझे हमेशा ये लगता है कि मुझ में कुछ तो अलग होगा, आपको भी लगता होगा कि दुनिया से आप कुछ तो खास होंगे, लेकिन हो सकता है हम सब लोग बिल्कुल एक जैसे, हम न्यूरोटिपिकल लोग हैं। लेकिन जो न्यूरोडाइवर्जेंट पीपल होते हैं उनको तो एक्चुअली अवेयर किया जाता है कि you are a different person, you are not like us. उनको तो इस बात के लिए बाकायदा बताया ही जाता है। क्यों? क्योंकि उनका ब्रेन फंक्शन जो है डिफरेंटली काम करता है। न्यूरोटिपिकल लोगों को हमारी सोसाइटी में नॉर्मल देखा जाता है और जो दूसरे तरह के लोग होते हैं उनको हम सीधे सीधे एबनॉर्मल कह देते हैं और ये बिहेवियर चेक करने की ज़रूरत है। अब देखिए, अगर बात करें जो एक जनरल पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन के अंदर जो हमारे एडीएचडी से घिरे हुए लोग हैं वो पाँच परसेंट है, एएससी से वन परसेंट है, डायस्प्रेक्सिया से बेसिकली कितने वन पॉइंट एट से लेके फोर पॉइंट नाइन परसेंट है। इसी तरह से डायलेक्सिया से देखेंगे तो टेन परसेंट है, यानी कि हमारी जनसंख्या में अलग-अलग लोगों की परसेंटेज है। अब कुछ डाटा की बात कर लेते हैं कि एक्चुअली में क्या फैक्ट्स कहते हैं। तो भारत में लगभग दो मिलियन लोग ऐसे हैं जो न्यूरोलॉजिकल और विकासात्मक विकार से पीड़ित हैं और उनकी पहचान ऑटिस्टिक के रूप में जो है की जाती है। डेलॉइट का एक अध्ययन हुआ था, उनके अनुसार दुनिया का लगभग ट्वेंटी परसेंट जो हिस्सा है वो न्यूरोडाइवर्स है। अब हमारी जनसंख्या में अगर बीस परसेंट लोग हमसे अलग हैं तो क्या हमें उन्हें पीछे छोड़ देना चाहिए? क्या ये हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती कि हमें उन्हें साथ लेकर चलना चाहिए? इसी तरह अमेरिका में एक अनुमान ये है कि जो कुल जनसंख्या है, टोटल पॉपुलेशन जो न्यूरोटिपिकल की मानी जाती है, यदि उसमें बेरोजगारी फोर पॉइंट टू परसेंट है तो यही तुलना ऑटिज्म स्पेक्ट्रम पे जो लोग हैं उनसे करें तो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम वाले पचासी परसेंट लोग बेरोजगार हैं। नॉर्मल पॉपुलेशन four point five, autism spectrum वाले पचासी परसेंट, तो बड़ा डाटा है, यानी कि जॉब्स तो आपको देनी पड़ेगी। यहाँ पे देखिए, माना जाता है कि जो एक पॉपुलेशन है उसके अंदर लगभग टेन परसेंट लोग अगर न्यूरोडाइवर्जेंट हैं तो उसमें से फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट की बात करें जो, तो देखिए जो ऑटिस्टिक अडल्ट्स हैं वो सिर्फ सिक्सटीन परसेंट ऐसे हैं जिनको जॉब मिली हुई है।
उसमें से 73% लोग लगभग ऐसे हैं जिनको जॉब नहीं मिली हुई है, लेकिन वो काम करना चाहते हैं, they want to work actually. और 6% लोग ऐसे हैं जो बेसिकली अपनी लाइफ में कभी भी पेड एम्प्लॉयमेंट हासिल कर पाते हैं, ब-, भले ही उनके साथ लर्निंग डिसेबिलिटीज जुड़ी हुई हो। तो ये डाटा है जो हमारी सोसाइटी की थोड़ी गंभीरता दिखाता है। एज ए सोसाइटी हम लोग कहाँ मूव कर रहे हैं, हमें कहाँ जाने की ज़रूरत है, हमें कितने सुधार करने पड़ेंगे, ये दिखाता है। यहाँ पर देखिए, अब हम बात करते हैं कि अगर कार्य बल में हम न्यूरोडाइवर्स लोगों को काम दे तो इसका क्या महत्व होगा। तो यहाँ पे देखिए, वैरायटी ऑफ प्रोस्पेक्ट्स आएँगे, हायर इनोवेशन आएगी, फास्टर प्रॉब्लम सॉल्विंग आपके यहाँ हो जाएगा, जो अनटैप्ड टैलेंट है उसको आप यूज कर पाएँगे, एम्प्लॉय टर्न ओवर रिड्यूस हो पाएगा, इम्प्रूव्ड हायरिंग रिजल्ट्स होंगे। देखिए ऐसा कैसे होगा, आपको मन में उठ रहा होगा जो लोग हमसे अलग हैं वो भला अच्छा कैसे कर पाएँगे। देखिए जो लोग न्यूरोडाइवर्सिटी, अ, वाले लोग होते हैं ना, बेसिकली यानी कि जो हमसे डिफरेंट लोग होते हैं वो अलग तरीके से सोचते हैं। जैसे, अ, आपको मैं एक एग्जांपल दूँगी कि कुछ लोग तो उनमें से ऐसे हो जा-, होते हैं जो थ्री डी में सोच पाते हैं, हम जबकि टू डी में चीज़ों को, अ, जो है प्रोसेस करते हैं, तो वो उनका जो है तीन आयाम में काम करने की क्षमता हमसे खास है। इसी तरह कई बार वो बहुत ज़्यादा हाई फोकस के साथ काम कर पाते हैं, कई बार वो जो कन्वेंशनल तरीके हैं उनसे हट के नॉन कन्वेंशनल तरीकों से जो है प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं। तो हमारा जो वर्क प्लेस है वहाँ पे more creativity, more innovation, more team work जो है न्यूरोडाइवर्सिटी को लाने से दिखाई देता है। जैसे यहाँ पे क्या होगा, एक अध्ययन बताता है कि ऑटिज्म एट वर्क नाम का एक इनिशिएटिव चलाया गया था, जिसमें जो बेसिकली न्यूरोटिपिकल कर्मचारी थे उनके तुलना में जो वो वाली टीम थी जिसमें न्यूरोटिपिकल और न्यूरोडाइवर्ट दोनों तरह के लोग थे, तो वो जो है 90 से लेकर 140% से ज़्यादा प्रोडक्टिव थे, उन्होंने ज़्यादा बेहतर काम किया है। ठीक है, और ये भी बताया गया है कि इस तरह की टीम जहाँ पे दोनों तरह के लोग थे वो ज़्यादा कुशल थी। और ये भी बताया गया है कि जटिल और दोहराव वाले कार्यों को संभालने में अदम्य क्षमता का परिचय दिया है जो न्यूरोडाइवर्जेंट लोग होते हैं। इसी तरह मॉन्ट्रियल विश्वविद्यालय की एक स्टडी आई थी जिसमें ये बताया गया था कि द-, दृश्य पैटर्न को पूरा करने वाला एक एक्सपेरिमेंट हुआ था। जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम वाले लोग थे उन्होंने अन्य लोगों की तुलना में 40% तेजी से काम किया जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम पर नहीं थे। तो ये जो सोसाइटी ने हमें सिखा दिया है ना कि जो डिफरेंट लोग हैं वो अच्छा काम नहीं कर पाते, उनसे कुछ होगा नहीं, they are disabled person, actually वो बस हम में क्या है, रूढ़िवादिता भरी हुई है, हमने चीज़ों को पढ़ा ही नहीं है, हम जानते ही नहीं है। क्या हमने स्टडीज़ कभी किसी को बताई है कि वो हमसे 40% बेटर काम कर सकते हैं किसी एक पर्टिकुलर टेस्ट की अगर बात की जाए तो। यहाँ पे देखिए जो डिसलेक्सिया से पीड़ित लोग हैं, तारे जमी की मूवी आपको याद होगी, वो जो है वस्तुओं को तीन आयामों में थ्री में सोच पाते हैं, इसलिए वो थोड़ी कम जानकारी के साथ भी वस्तुओं का ज़्यादा बेटर विश्लेषण कर पाते हैं। एनालिटिकल पावर उनकी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। इसी तरह वो जो एवरेज या अबव एवरेज वाली बुद्धि वाले लोग होते हैं, उनसे ऊपर out of the box thinker होते हैं, अलग हट के सोचने की जो है उनमें क्षमता होती है। जैसे इस पीपीटी में ये दिखाया हुआ है कि आप देखेंगे डायलेक्सिया वाले जो लोग होते हैं उनकी विजुअल थिंकिंग होती है, क्रिएटिविटी होती है, थ्री डी मैकेनिकल स्किल्स होती है। एडीएचडी वाले लोगों में creativity, hyper focus, energy and passion देखने को मिलता है। इसी तरह अक्वायर्ड neurodiversity वाले लोगों में अडेप्टेबिलिटी ज़्यादा होती है, एपैथी ज़्यादा होती है। आप पढ़ते हैं ना इथिक्स में कि एपैथी होना बहुत ज़रूरी है। ऑटिज्म वाले लोगों में देखिए कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, फाइन डिटेल्स को प्रोसेसिंग वो कर पाते हैं, उनकी मेमोरी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे डीसीडी वालों की वर्बल स्किल्स अच्छी होती है, एपैथी होती है, उनमें इंट्यूशंस अच्छे होते हैं और honesty, verbal skill, authenticity, creativity, hyper focus, innovative thinking, sensory awareness, these are some qualities which I can named in front of you, जो इन डिफरेंट लोगों के अंदर हमसे बेहतर होती है। तो हम काफ़ी कुछ इनसे सीख भी सकते हैं, राइट right? लेकिन अब कुछ चुनौतियां भी हैं। देखिए celebrate neurodiversity, yes we have to, लेकिन होता क्या है ना कि हम लोगों के अंदर वही पुरानी सोच बैठी हुई है। हम लोग क्या है, उन लोगों की हायरिंग ही नहीं करते हैं। हमारे यहाँ इंटरव्यू के तरीके वैसे हैं कि इस तरह के लोगों को तो इतनी भी हिम्मत नहीं दी जाती है सोसाइटी में कि वो जाएं और किसी इंटरव्यू को अपीयर भी कर पाए, क्योंकि उनको घर से इस बात के लिए डिमोटिवेट करना शुरू कर दिया जाता है कि आप क्या कर लोगे, है ना, आप घर बैठो, आप बस हम पे डिपेंड रहो। तो इस सोच को बदलने की जरूरत है। जागरूकता की कमी है। संज्ञानात्मक अक्षमताओं से जुड़ा हुआ जो कलम है, कलंक लगा हुआ है, वो बेसिकली उन्हें एक भेदभाव की तरफ ले जाता है। अनुपयुक्त कार्य वातावरण है, हमारे जो वर्क प्लेसेस है उनका इन्वायरमेंट भी ऐसा नहीं बना है कि जो डिफरेंट एबिलिटीज वाले लोगों के साथ डिफरेंट ट्रीट करे। जैसे हो सकता है एक चीज़ों को इस तरह पैटर्न में पढ़ पाता हो, लेकिन दूसरा भी पढ़ पाता है, लेकिन उसका ये तरीका है पढ़ने का, राइट। मैंने जितने भी पिक्चर्स दिए हैं वो एक्चुअली सिम्बॉलिकली आपको काफ़ी चीज़ें समझाने के लिए दिए हैं। फिर यहाँ पे देखिए one size fit for all, ये नहीं होना चाहिए। हमने ये दुनिया बना दी है, ये एक्चुअली मेजोरिटी ऑफ लोग जैसे है ना उनके जैसे बना दी है। हमने बहुसंख्यकों का शासन थोपा हुआ है सब पे। जो माइनॉरिटीज है, चाहे वो जाति हो, चाहे वो धर्म हो, चाहे वो लिंग हो, चाहे वो न्यूरोडाइवर्सिटी की बात हो, चाहे L G B T Q plus community हो, हमने उनके लिए बहुत कम स्पेस छोड़ा है। हमने one size fit for all approach अपनाई है, जबकि हमें सबके लिए अलग तरीके जो है, अलग परिस्थितियाँ, अलग इकोसिस्टम, अलग इन्वायरमेंट जो है पैदा करना चाहिए, ठीक है। एक गलत धारणा ये होती है कि जो न्यूरोडाइवर्स लोग होते हैं वो मानसिक रूप से विकलांग होते हैं, यही माना जाता है, जबकि ऐसा नहीं होता। They are just different, they are very special, right. फिर देखिए न्यूरोडाइवर्जेंट लोग जो होते हैं बस दूसरों से अलग तरीके से कार्य करते हैं, सीखते हैं और जानकारी को संसाधित करते हैं।
अब देखिए, अब हमें क्या किया जाना चाहिए, अगर mains में कभी आपको लिखने का आ जाए तो आप कैसे बताएंगे। तो देखिए यहाँ पे डेलॉइट का एक एनालिसिस हुआ था जिसमें ये बताया गया था सबसे पहले एक्सक्लूजन होता है, you are not welcome here, you are not like us, you are not welcome. दूसरा फिर क्या होता है, टॉलरेंस होती है, you are disliked but yes you can come here, आप मुझे पसंद नहीं है, आप मुझसे अलग है बट आप आ सकते हैं। इसके बाद एक्सेप्टेंस शुरू होती है कि मैं आपको एक्सेप्ट करता हूँ इवन दो आप डिफरेंट है। देन उसके बाद बिलोंगिंग की फीलिंग्स आती है जब हम इस बात को एम्बेरस कर, अ, एम्ब्रेस करना शुरू कर देते हैं कि आप जो भी हैं जैसे भी हैं मुझे पसंद है और हम दोनों अपनी डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये एक तरीका होता है। और हमारी सोसाइटी अभी तो एक्सक्लूजन पे ज़्यादा है, टॉलरेंस तक भी मुश्किल ही पहुंच रही है, बहुत आगे अभी यात्रा हमें चलानी है। तो हमें ऐसा माहौल बनाने की आवश्यकता है जो न्यूरोडाइवर्स लोगों का क्या है, स्वागत करता हो। जैसे Deloitte, Microsoft, S A P, J P Morgan, Change और ई एंड वाई जैसी जो कंपनियां हैं उन्होंने neuro diversity हायरिंग प्रोग्राम पेश किए हैं। और बहुत खुशी की बात यह कि भारत में भी इस तरह की इनिशिएटिव सामने आ रहे हैं, जैसे हट्टी कापी और लेमन ट्री होटल्स ने भी इस तरह के जो लोग होते हैं उनको अपनी वर्कफोर्स में शामिल करना शुरू किया है। तो हमें अपने वर्क प्लेसेस को ज़्यादा क्या है, अच्छा बनाना चाहिए, ठीक है। इसके लिए हमें इंटरव्यू बेटर करने पड़ेंगे, बुनियादी ढांचा अच्छा करना पड़ेगा ताकि वो अपने इष्टतम स्तर पर क्या है, प्रदर्शन कर सके। तो हमें रिविजिट द हायरिंग प्रोसेस करना पड़ेगा, एक कंडुसिव वर्क एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा, टेलर करियर जर्नीज जो है प्रोवाइड करनी पड़ेगी, मेंटरशिप, गाइड, ये सब हमें देना पड़ेगा, तब जाके वो लोग अपना ऑप्टिमम लेवल जो है प्रदर्शित कर पाएंगे, ठीक है। कर्मचारियों की विविध संवेदी प्रतिक्रियाओं को पूरा करने वाले न्यूरोडाइवर्जेंट अनुकूल कार्यालय में कर्मचारी कार्यालय स्थानों में सहजता महसूस करें, इस तरह का इन्वायरमेंट जो है हमें बनाने की जरूरत है। और समावेशिता की जो हमारी परिभाषा है, जो हम ये inclusion वर्ड इतना ज्यादा यूज करते हैं बिना सही मायनों में इसका अर्थ जाने, एक्चुअली हमें इसको सही तरीके से क्या है अपनाने की जरूरत है। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो मुझे लगता है कि बहुत डिफरेंट एक हटके टॉपिक ये आपने पढ़ा है। और क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने भी फ्रैटर्निटी, बंधुत्व की भावना आपके ऊपर प्रेमेबल, आपकी जो है कर, मौलिक कर्तव्य इन सब में दिया हुआ है, तो आपका ये एक कर्तव्य बनता है, कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी बनती है कि आप जो है आपस में बंधुत्व की भावना रखें, हम सब लोग एक जैसे हैं, ये भावना जो है हम सब के अंदर होनी चाहिए। तो मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। बहुत जल्द मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।